तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे यह है मेरा यूटूब चैनल यहाँ पर मैंने आप सभी देख सकते एक बहुत ही सुंदर सा बैनर लगा रहा है दिजिटल वारियर यहाँ पर मैं यूटूब ब्लॉगिंग इस तरह की सारी चीजे सिखाने बाला हूँ बट अभी तक मैंने अपने चैनल को जो है वैरिफाई नहीं किया है तो जब इस तरह की आपके सामने इंटरफेस खुल जा तो आपको जाना एक कस्टम चैनल पर ठीक है कस्टूमाइज चैनल पर जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको जो है यूटूब इस्टूडियो में ले करके सिधा चला जाएगा तो यह देखी मेरे सामने यूटूब इस्टूडियो खुल चुका है कस्टूमाइजेशन तो आपको आना बिल्कुल नीचे की साइड आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहां देखे सैटिंग का ओप्सन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर करेंगे यह इस तरीके से आपके सामने ऊपन हो जाएगा ठीक है तो यहां पर वाइड डिफॉल्ट जो मैंने यूनिट स्लेक्ट किया हुआ है वह इंडियन रुपीज अगर आप इससे स्लेक्ट करेंगे तो आपको है पर डॉलर दिखेगा ठीक है फर्स्ट टाइम में अगर आपको आपकी website को rank करवाना है तो यहां पर मैं कर लेता हूँ select India यह है इंडिया उसके बाद आप यहां पर keyword डाल दें और उसके बाद advanced setting पे थोड़ी बहुत जो setting है यहां पर किसकी के लिए videos बना रहे हैं क्या आप अपने subscriber को display करना चाहते हैं तो मैं बिल्कुल नह नहीं करूंगा क्योंकि नहीं चैनल है तो उसको मत करें उसके बाद जैसे आप आएंगे feature accessibility पे तो आपको देखेंगी कि यहां पर लिखा हुआ feature that required phone verification तो आपको करना यहां पर click और उसके बाद आप से भी देख पा रहे होंगे यहां पर दे दिया है सारा कुछ से आपको system कर लिया है country मेरा इंडिया selected है मैं यहां पर tax verification चाहूंगा और यहां पर मैं अपने phone number को डाल रहा हूं ठीक है जो भी आपका contact number है आप उसे यहां पर place कर दे तो मैंने यहां पर अपने phone number को डाल दिया है उसके बाद मैं इसको send कर चुका हूं अब आपके पास 6 digit का जो है OTP OTP आज आएगा आपके phone पे और उसको आपको क्या करना है यहां पर place कर देना है तो जो भी आपका OTP है तो मैंने यहां पर जो है अपने OTP को डाल दिया और उसके बाद मैंने कर दिया submit तो जैसे मैंने submit किया यहां पर लिख दिया आपने studio में वाइटे studio में और जैसे आप वाइटे studio में खुल चुका मेरा वाइटे studio अब मैं जा रहा हूं अपने इस वीडियो उसके उपर और उसके बाद यह पैंसल के निसान पर मैंने क्या क्लिक और अब जाओंगो यहां पर थंबल में custom थंबलन में तो यह देखिए यह मेरा सामने खुल चुका है और जो भी मैं यहां पर add करना चाहूं वो सारे मैं यहां से add कर सकता हूं बड़े easily और उसके बाद यह easily select हो जाएगा तो guys कैसा लगा वीडियो आप हमें comment करके पूछ सक